स्कारलेट विच एक माँ अपने बच्चों के प्रतीक किसा तक भी जा सकती है और जरुवत पड़े तो पूरी दुनिया से लड़के उस दुनिया को खतम भी कर सकती है इसी चीज़ को हमने मल्टिवर्स ओफ मैंनेस मूवी में देखा लेकिन आखिर में वांडा का क्या हुआ क्या वांडा गुजर चुकी है या फिर अभी भी जिन्दा है अगर जिन्दा है तो फ्यूचर में कौन सी प्रोजेक्स में अपिरेंस होने का चांस है शकल से क्यूट और काम से खतरनक दिखने वाली इस जादू करने के उपर रिसेंटली आई हुई रूमर्स क्या है इन सा को फॉलो करने वाले ओडियंस को पता ही होगा वांडा मैक्सिमॉफ इतना असानी से मनने वाली है नहीं तो बेसिकली डॉक्टर स्ट्रेंज एंड अडि मल्टिपस ओफ मैडनेस मुवी के साथ वांडा क्या हुई कहां गई ये सवाल ओडियंस की दिल और दिमाग में एक ब अपरेट डाइमेंशन है फिलाल वांडा उसी प्लेस में है ऐसा रूमर्स देखने को मिल रहे अगाता कोवन ओफ कैवोस सीरीस नेक्स्ट यर रिलिस होने वाला है ये बात हम सबको पता है इस सीरीस में अगाता के साथ वांडा की दो बच्चों में से एक बिली मैक्समॉफ भी होने वाला है ऐसा confirmation आ चुका है ये सीरीस रिलिस होने के बाद विच्चों स्रूट नाम का एक special presentation आने वाला है इस शोर से अगाता कोवन ओफ कैवोस को एक बड़िया ending देने के साथ साथ वांडा की future arrival को portrait करने वाले है वांडा विच्चों स्रूट नाम का place में है तो इस इसका मतलब ये दोनों शोर्स में उनको दिखाएंगे ऐसा बिलकुल भी नहीं है इनफाक्ट अक्टर एलजबिद ओलसन ये दोनों शोर्स में physically अपियर नहीं होने वाली बट इस सीरीस और special presentation में आने वाली conversations में उनके बारे में details reveal करेंगे विजन क्वेश्ट सीरीस की कहानी बले ही Tom King लिखे हैं लेकिन विजन कॉमिक राउं से भी इसकी स्टोरी को अड़ाप्ट करने वाले हैं Actually इस कॉमिक में विजन का एक family होती है वर्जीना नाम का एक wife के साथ दो बच्चे भी होते हैं ये सारे synthesized humans हैं विजन की wife वर्जीना को बनाने वक्त उसकी body में वांडा की brain waves को load करता है So technically वर्जीना में वांडा की consciousness होता है अब देखना पड़ेगा MCU में आने वाला vision quest series में क्या दिखाएंगे और यही नहीं वांडा का separate solo project भी plan में है ऐसा वांडा विजन टाइम में ही makers reveal किये थे बट वो कहां तक implement किया गया अभी तक कोई information नहीं है ये सारे एक तरफ जहां ब 838 universe में Wanda Maximoff का father के जैसा magnitude को दिखाने वाले हैं played by none other than actor Ion McLone. So X-Men fans के लिए ये एक dream comes true होने वाला है क्योंकि comics में सच में वो दुनो father and daughter है बट 616 universe में Wanda and Quicksilver के parents को अभी तक reveal नहीं किया लेकिन अब 838 universe में Wanda की story इसी तरह आगे बढ़ने वाला है इस 838 universe की Wanda story directly Loki series and Deadpool 3 movie क के साथ link करने का chance है. Deadpool and Wolverine के साथ Wanda के story क्यों link होगा? ये doubt आप में से कुछ लोग को आया होगा. So basically Deadpool 3 movie पूरी तरह multiverse को explore करने में ही होने वाला है. So उसमें 838 universe को भी जरूर दिखाएंगे and Wanda का Loki series के साथ कुछ direct connections भी होंगे. So that's all about Wanda Maximoff Return. मैं मिलता हूँ एक और नए बुटन.